नमस्कार स्वागत है आप सभी का। कि माने साथ में आने जाने में सहजता होगी इसलिए एक ही कक्षा में दाखिला करा दिया था हालाकि उम्र में अंतर था दोनों ही साधारन परिवार से तालुक रखती थी इसमें यह सिखने मिलता है कि साधारन परिवार में जन्में लोग में प्यार, सरलता और सम्मान एक पन परिवार में कम ही देखने को मिलता है, दोनों दसवी तक एक साथ पढ़ाई की, फिर उसके बाद उन दोनों की शादी तै हो गए, लेकिन यही बाद थी जिसमें दोनों का भी चड़ने का समय आने वाला था, दोनों की शादी हो गई, दोनों भी चड़ गई, अब दोनों के परिवार में अलग-अलग नियम और काय दे लेकिन उन दोनों ने यह भी अच्छे से निभाया अब उनका मिलना केवल मायके में होता था जब कभी तेवार में घर आते थे दोनों इतनी समझदार कि दोनों ने अपने-पने करतावे अच्छे से निभा रही है आज के जमान चाहिए नहीं उसे अपने अमेरिका घमन और नहीं बिंदू को अपने गरीबी से कोई शिकायत दोनों ही अपने परिस्तिती के हिसाफ से अपने आपको ढाल लिती थी और हर इस्तिती में खुश रहने की कोशिश करती थी इससे हमें यहीं सीख मिलती है कि हमें भी अपने में खुश रहना सिखना चाहिए ना कि हमेशा जीवन का रोना रोना चाहिए अगर यह कहानी आपको अच्छी लगे तो लाइक शेहर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद